एलो ग्रीन टी केसर एलो विरा एक ऐसी और्शधी है जो गुरों से भरपूर है इसके जल में 200 से ज्यादा पौशक तत्व पाए जाते हैं जिनमें 20 मिनरल्स, 18 अमीनो एसिद्स और 12 विटमिन्स है एलो विरा आपके पाचक तंत्र को मिस्बूत बनाता है जिससे मिलती है ज्यादा एनरजी और बढ़िया सिहत एलो विरा शरीर के मेटरबलिजम को पूरी तरह से सक्रिय करता है और शरीर की रोग प्रतिरोथी शक्ति को बढ़ाता है दोस्तों ग्रीन टी एक प्रकृतिक प्यपदार्थ है जो शरीर से घातत पदार्थों को बाहर निकालता है और शरीर की कार्य परणाली को सुचारो रूप से चलाने में मदद करती है आजकल ग्रीन टी का सेवन विदेशों में भी बहुत प्रचलित है हमारे देश में भी ग्रीन टी का सेवन बहुत यात्मी किया जाता है पाचन शक्ति बढ़ाने लीवर इत्यादी की समस्या को खत्म करने एवं शरीर में नई ताज की भरने में ग्रीन टी के कमाल के गुण देखे जा सकते है बात करते हैं केसर की प्रकृती के हर फूल हर भल में जहलकता है जिसका असर औश्यधिय गुणों की खान है सुगंधी भरपूर केसर केसर एक बहुमुल्य औश्यधिय है ठंडे क्षेत्रों में पाई जाने वाले प्रकृती की अनूखी देन केसर जिसके सेवन से निरोगी त्वचा, निरोगी हदर और निरोगी स्वस्थ पाया जा सकता है केसर का मतलब ही है अमृत जिसे फूलों के पराग से त्यार किया जाता है काहा तो यहां तक जाता है दोस्तों कि सौ सार तक निरोगी रहना है तो केसर का निरंतर इस्तिमाल करें दोस्तो एलोवेरा, ग्रीन टी और केसर का ही सौमनी सुमिशन है यह उपाद जो शरीर को स्वस्थ रखता है पार्चुन क्रिया सुधाता है एवं खून के न्यंतन को शरीर में विवस्थित करता है दोस्तो इसके इस्तिमाल के साथ साथ एक बात का खास दोर पे ठ्यान रखेगा कि पूरे दिन में आपको पानी बहुत ज़ादा पिना है जितना ज़ादा पानी आप पिएंगे उतना ही पानी आपके शरीर में से विश्यले पदार्थों को निकालने में सक्षम होगा और इसके इस्तिमाल की बात की जाए तो आपने 10 ml सुभा लेना है खाली पेट या सुभा के नाश्ते यानिके ब्रेकफास से एक घंटा पहले और ऐसे ही 10 ml शाम को यानिके डिनर से एक घंटा पहले और आपको बताएं इसका टेस्ट बहुत अच्छा है आपकी तेस्ट बत्स को बहुत पसंद आएगा और यकीन मानिए स्वात के साथ साथ आपका स्वास्ति भी बहुत बढ़िया रहेगा जब आप इस्तिमाल करेंगे एलो ग्रीन टी केसर